तो स्टुडेंट्स आज की सेशन में डिस्कस करने जा रहे हैं पीस्टाट टूथान ट्वैंटिफॉर का जो एक्जाम होगा डिसेंबर फस्ट को राइट तो उसके लिए हमें जो हाउ टू प्रपियर इंग्लिश जो अभी जो 40 डेज का जो रहता है समय तो उदेचे तुसी भी करूंगे सारे स्लेबस नों डिसकस करूंगे तो देखूंगे केड़े केड़े टॉपिक्स हैं जितो तुसी ज्यादा माक्स बना सकते हो राइट तो यह सारी गल्ला आप इस क्लास्टे डिसकस करूंगे हाउ टू परपियर इंग्लेश 40 डेज स्ट्रेजी राइट तो यह जो बैच है हमारा स्टार्ट होने जा रहा है ठीक है मंडे से मीन्स 21st of October से स्टार्ट हो रहा है और यह चलेगा हमारा तिल नवंबर तक नवंबर 28 तक ठीक है मीन्स फॉर्टी कोड़ा है चाले के दिन बन दें ठीक है तो इस तुसी किद्धा मतलब पढ़ना है ठीक है यह बैच साड किते स्टार्ट हो रहा है वह सारी जानकारी में तो नो दो हूँगा ठीक है कोई तोड़ी कोई रीज होएंगी फदर ता गीवन नंबर ते तो सी कॉल कर सकते हो जड़ा इथे तो नो नंबर मिलेगा राइट ता इधे बारे अपा देखिए कि इधे अपा स् प्राइब में तो नहीं तो सीट नो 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 आपको अपा देखिए सब तो पहला यही एसाड की इंटर्दक्षन इंटर्दक्षन चाहँए अपा देखना है कि पंजाब दपजाबस्ट इचर विलिटी तस्ट दाइस कार पी स्टार्ट राइट यह किद्दा examination conducted in Punjab India भारत पंजाब में जो है इसको कंड़क्ट किया जाता है तो असेस्ट दा eligibility of candidates इत्थो मतलब candidate the key assess किता जन्द eligibility for teaching positions in primary and upper primary schools तो अनुपता है पेपर बन जेड़ा हुंदा है जो पहली ते जो ही तक हुंदा है तो 6th to 8th तक देला ही मतलब पेपर 2 हुंदा है राइट ता उधी जड़ी eligibility हुंदिये positions हुंदिये primary and upper primary schools it is essential for ensuring that teachers possess the necessary knowledge and skills to deliver quality education मतलब इस एग्जायम दा में जड़ा मोटीव है वो यह हुंदा है मतलब जड़ा teacher है उधे अंदर वो गुण है क्या उधे अंदर वो qualities है ठीक है कि जड़ा फर्स्ट तू फिफ्ट या शिक्स टू एट तक मतलब वो अपनी quality नू डिलीवर कर सकता है मतलब students दे सामने ठीक है तो उन्हों बदिया मतलब उस देले हुंदा है राइट तो देले मतलब यह पी स्टाट जड़ाई पहला पॉइंट केंदा है कि quality education right peace test helps maintain a standard for teacher qualifications and ensuring that only competent individuals enter the teaching profession right they go teaching profession जया जी एक आर्ट है कल है हर बंदा ता teacher teacher नी हुंदा हर बंदा teacher नी कर सकता है ठीक है तुसी अपने तो अदे अंदर knowledge है but how you deliver how efficiently you deliver your content in front of students है तुसी आपने contents नू किद्धा मतल स्टुएंट से सामने डिलीवर कर देओ teaching profession जो तुसी एंटर हुंदेओ ता उन्हों maintain करन वास्तेक बेसिकली वह है क्रिटेरिया है तो दुझा करिकूलम रेलिवेंस में हजे तोनों पी स्टाइट देवारे गल्दस दव है ठीक है कि वाई पी स्टाइट इस इंपॉर्टेंट हुंदा किया यह राइट उतो बाद फिर आपां थोड़ा जाके बदूंगे ले बस दिबल राइट करिकूलम रेलिवेंस दिगल केंदा तेस्ट इवालुएट जेड़ाजी पी स्टाइट पेपर हुंदा है यह जांच की करदा है की वैल्वेशन करदा है कंडिडेट्स on their understanding of child development right child development इदी अंडर्स्टेंडिंग मतलब यह उत्यक्वेशन बंदे पैडगोजी बड़ा इंपॉर्टेंट ही पैडगोजी काफी पुछी जंदी है मतलब हर सब्जेक्ट देना पैडगोजी देक्वेशन आंदे हैं और सबजेक्ट स्पैशिफिक नॉलेज अलाइनिमिध करन्ट एज्जुकेशनल प्राक्टिस सब्जेक्ट स्पैसिफिक होग जिदा हुण अपा इंग्लिस दिगल करीएं ता इंग्लिस मतलब जड़ा सबजेक्ट लेंग्वेज तो रिलेटी नहीं तो कॉम्प्रिहेंशन है रिडिंग कॉम्प्रिहेंशन है वो लेंगोज दा पार्ट है राइट ता मतलब हर तुसी कोई भी पेपर पिछला चुक के देखूंगे तो नो मिलूगा उथे दो रिडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज पुछे जान दे हैं ठीक है उधे उते सवाल हुं दे हैं फिर उध अड़र्वब है कंजंग्शन है मतलब ग्रैमर दा नॉलेज है वो भी उते रिडिंग कॉम्प्रिहेंशन दे सवालना तो ही पुछा जानता है रिडिंग कॉम्प्रिहेंशन आं दे हैं वो भी एक जन्रल जे पैराग्राफ आंदा है तो फिर फिर फोड़ा प्रोज पैसेज भी पूछा जानता है जिए अपा पेपर टू दिगल कर दे हैं जिड़ा सिक्स्त तू एड़्थ वास्ते हुंदा ठीक है तो यह थोड़ी जी गल्ला है थे त्यान रख्यों आगे केंदा ओवरॉल पीस्टाइट प्लेस अ क्रूशियल रोल इन शेपिंग एडियुकेशन है उदा लेवल उपर लेके आंदा है ठीक है यह एग्जैम ठीक है तो मतलत जड़े बदिया टीचर्स है वही आगे जाए इस टेस्ट नों फाइट करके ठीक है ता फिर वो स्टूडेंट दे जड़ी एक्सपेक्टेशन से ता कि वह अपने कंटेंट दे थ ठीक है तो आप लाइन बाइन स्टैप बाइस टाइस स्टैप बाइस स्टैप जो है चैप्टर नों देख लेंदे तो पहला जड़ा साधा इथे चैप्टर बढ़ूगा दाट वुड़ भी लर्निंग एक्क्यूजेशन राइट यह चैप्टर दे नाम है तुसी नों पढ स्टैप्टर यहीं दस्या गया है कि मतलब एक छोटा जे बच्चा इस दुनिया चे जनम लेंदा है तो मतलब केड़ी लेंगोज सिखता है पहले मतलब जड़ी वह फस्ट लेंगोज उदी हूं दी है राइट ता मतलब उन्हों सिखन वास्ते उन्हों मतलब कुछ भी लर् नियाना उन्दा एक दो साल दा वो बढ़ियानों अब्जर्ब करदा है थेक है ता इमिटेट करदा है ठीक है उदोच को एक प्रॉपर ट्रेनर नी उन्दा है थेक है इधा फॉर्मल फॉर्माट उन्दा है एक्क्यूजेशं दा इस चेप्टर दे विच यही स्खाया गया तो उन्हों मतलब सिखन लाई को जोर नी लगदा ठीक है ना वो नैच्रूली बच्चा न्याना सिख दा है बट जद आपा स्कूल जाना स्टार्ट कर दें तो उत्थे मतलब एक प्रॉपर ट्रेनर हुंदा है उत्थे सानु होमवर्क भी मिल दा है ठीक है ता वो सारी गला लर्निंग फिर ठीक है तो उधा फॉर्माट जड़ा एक फॉर्मल हुंदा है उधे फिर आटिफिश्यल जगन्वामेंट हुंदा है हाना क्यों थे 10-15 नेजाने क्लास बेंदे हैं ठीक है बनावटी जण्वामेंट बनाया जाना लेकिन जड़ा नेजाना चोट्टा होंद लेंगोज नू पढ़ान दें ता उधे केड़े केड़े सिद्धानतों ने चाहिए दे प्रिंसिपल ओफ लेंगोज टीचिंग बतल जब एक इंग्लिश टीचर लेंगोज को टीच करता है तो उसको पढ़ाने के लिए कौन-कौन से प्रिंसिपल्स होते हैं और जैसे मैं इंग्लिश की फकल्टियों मैं अंग्रेज जी बढ़ान दाए थे सिविल स्टैप या ग्यानम चे ठीक है अपा ग्यानम चे इंग्लिश पढ़ा रहे राइट तब मतलब इंग्लिश पढ़ाऊंगा जे मैं इना सिदान्ता दा इना प्रिंसिपल्स दा गौर करूंगा इनानों मन के चलूंगा अपनी टीचिंग इनानों इंप्लिमेंट करूंगा ता मतलब मेरी टीचिंग निखा रहा हुगा ठीक है मतलब तो अड़े सामने एक एफ्यक्टिव इना प्रिंसिपल्स देख नों टू अनों तुसी पढ़े ओना जे तुसी टीचिंग दे स्टूडेंट्स हो ठीक है ता तुसी यह गलाद देखें होने हैं कि हमेशा ही पहले टीचर जो है सौक्षी चीजानों पड़ांदा है ताही फिर वो सौक्षे तरिके नाल अख्षे तरिके जानदा है इद्धा था होनदा निकि पहले complex things पड़ाएगा फिर अख्षा पड़ाएगा तो सौक्षे तो अख्षा पड़ाया जानदा है easy to complex वाला एक principle होनदा है ठीक है एक्जीम्स ओफ टेचिंग भी बोल देया इसे चैप्टर नो प्रिंसिपल जे मैं इना नो जे कर मैं इना सिदानता नो प्रिंसिपल नो अपनाऊंगा ताह मेरी टीचिंग मतलब वह इफेक्टिव नेस नजर आएगी और कुछ निया ताह यही दसे गया है कि एक टीचर ज जाते आन रखूंगे ताह तुसी बदिया तरिके नर अपने लेक्चर नो अगे कंटेंट नो रिप्रेजेंट करूंगे स्टुडेंट दे सामने राइट चैलेंजीज ऑफ लैंगोईज टीचिंग मतलब जद एक टीचर लैंगोज नो उपड़ आंदा ताह केड़े वर्ड़ क्लास एरिया चल गया तो उत्थे मतलब उत्थे दी लैंगोज कुछ हो रहा है तो मतलब इद्धा दिया गल्ला मतलब केड़ी केड़ी सिचुएशन स्फेस कर सकता एक टीचर ठीक है तो वह इस चैप्टर चैप्टर जी बड़ा इंपार्टेंट एवल्यूएश इदेशन भी काफी इंपार्टेंट है इस भी मैथर्ड अपन देखूंगे केड़ी केड़ी मैथर्ड दसे है प्रॉपर असेस्मेंट हुए ठीक है तीचिंग एड्स टीचिंग एड्स भी टीचिंग नों इफ्यक्टिव कर दिये वही जद एक टीचेंग एड्सी कर दा य सब्सक्राइब करके देखा है कि यार सारे बच्चे जो है चीजाया हूं समझ देया को इक लिए यह क्लास मतलब 10 बच्चेयां धेक बैच है तुसी देख्या होना कि जद भी सेशन स्कूल स्टार्ट हुंदा है ता सारी गल्ला सेम हुंदी है एक अड़र्ड सेक्षिंस बन दे हैं उदे चे मतले एक पर्टिकुलर एक टीचर उन्हानू सारी टीचर सेम पढ़ान दे हैं एक सेशन चे साइंस भी पढ़ाऊंगा मैथ व क्यों हुंदा है एक की नियाना टॉप करता है या एक सेकेंड एक थर्ड बाकी कई फेल भी हो जांदे यह वेरी क्यों हुंदा है यह क्या डिफ्रेंस है ठीक है तो तुसी एज टीचर मतलब स्टूडेंट्स नों प्रॉपर रेमेडी देनी है रेमेडियल टीचिंग उन्ह देख के साथ नों चेक करता है तो दवा देना कि मैंनों प्रॉब्लम की फिजिकली मेंनों की दिक्कत है ठीक है मेरा बलड प्रेशर भी पी हाई या लो है तो उद्धा ही मतलब तुसी भी एज़े टीचर ज़द क्लास एंटर होंगे तो आनों देखना पहना कि केड़े दिक्राइब या इदि राइटिंग स्किलियक है जा एदि स्पोक न जीदू इनू दिक्कत है स्पीकिंग स्प्राब्लम है अना तहां मतलब तो ह्छी ओझा फिर होऊगा उन्हों आ पपकी दोंगे एक प्रापरर रैमेडी दोंगे ठीक कि हाँ अधी बार बार आं अपका JEN लऊंगे हैना उना दी असेस्मेंट करूंगे ता उद्धा आप सानों इंप्रोव्मेंट लेकर नहीं है उसे दे उत्ते है यह चप्टर जाट इस कॉल्ड रेमेडियल टीचिंग राइट बहुत बदीया चप्टर है इत्थे भी टीचर मतलग काफी कुछ सिख दा है ठीक है युट दा छलीं फिर आगी जी साथी स्केब्स आगे रेडिंग स्केब्स खीर रेडिंग स्केल्स्च भूगि क्यू आप Cindy लिसेने बहुत की स्ट辛थे शोंज होना चाहिए ज़ाएक सीड़ा है लिसें आउम लेंग टाज्र्छि एख ननों स्ट्युन करे और्ल máxim स्टर्ण सब तो बाद फिर राइटिंग हों दी है तो इस सिक्वेंस दे उत्ते भी कई बार क्वेश्चन बन जानदा है फिर थोड़ा जी साथ जड़ा ग्रैमर है स्टुडेंट्स यह भी थोड़ा अड़ ग्रैमर है वह ग्रैमर नहीं यह नहीं कॉंपटिक्टिव एंगजाम से पढ है सिंक्स की उन्दा यह सारी कवला तुसी देखनी है थोड़ा जिस डिफरेंट हूं दे रेडिंग कॉंप्रियंशन काफी इंपोर्टेंट है यह नशीं रेडिंग कॉम्रेंशन विडिंग कॉंपर्येंशन व्यूंध क्यों कि दो पैसेज तो आनों पूछे जाएंगे प स्किल्स की हुए पते जद भी आपा किसी गलनू कर दें तो दो बन्दें एक स्पीकर उन्दा एक लिस्टनर हुए राइट हुन स्पीकर नूं केडी केडी गल्ला दाते आन रखना चाहिए ताकि जिस गोल दे उत्ते वह उस गलनू कर रहे हैं ताकि वह सक्सेस्फुल हुए ज़े मतलब उन्हां गलनू इदे उत्ते बढ़न दाऊ सावन सीज ऑफ कम्मिकेशन सुन दिया साथ सी उन्दे कम्मिकेशन सदे ठीक है होड़े केड़े केड़े साथ तो सी उन्दे जद आपा लेक्चर करूंगे उदे चे तो आनों डिटेल चाहए जाओगा सावन सीज ऑ लेंगविज इंपोर्टर स्कील्स घंस आपको बताया मैंगजीम ओपाई होता है करेक्टिस्टिक्ट्र अप्रिंसिपल्स अभी तेचिंग इफ्टिव टेचिंग स्किल राइट और लिट्रेरी टर्म्स तो अनुब पता है कि लिट्रेचर से पुछ अलंकार हुं देया ऐसे बाह सारे मेटाफर सीमिली ट्रांसफर्ट अपिथेट एनेफरा दिर सो मैनी लिटरेरी डिवाइस इन लिटरेचर बेसिकली राइट ओक्सीमरोन फिर तोड़ा यूफिमिजम की हुंदा यह भी तो अनुक टो कट ज्यादा नी मतलब लिटरेरी डिवाइस दे उते तो अनु नौलेज होना चाहिए जे तुसी मतलब इस पेपर करना है क्योंकि इना दे उते भी क्वेश्चन बन दे हैं भाई क्या वह की कहनदे उन्हों हाइपर बली की हुंदा है उदा तो अनु अडेंटिफाई करना आना चाहिए जिदा एक स अब पैरीजन कर रहे है ओ राम दा लायन देना चाहिए राम एक शेर है क्या राम दीजरी शकल ओगों शेर नाल मिल दीया तापा बोल राम लाय नहीं ही इस हीड़ान निगल नुकलदा पए कि राम जो है शेर की तरह बहदूर जैसे मां आपने बच्चे को बोलती चाहिए मेरा पुढ शेर है मतलब गए इंद को अपनी बच्चे को अफ़लना चारी है कि मेरा बेटा तो बहादूर है तो यह बेसिकली आपका क्या है मेटाफर मेटाफर लिटेरी डिवाइस यह पाफी बदिया हैं लिह पर चेप्टर मतलब इस इदिविंद आपको करेंगे ठीक है स्टेटिंग स्टेटिंग औप्जेक्टिव इंबीविविविरहल tommस वैस नरेशन वाकिए किन्हे प्रकार दे ठीक है दया उतनलाइबर राइटिंग पारग्राफ राइटिंग रिपॉर्ट रेएटिंग क्रिव रायटिंग जेत उसे पिछतले में के की एरिया जिन अधे उत्ते तुसी ज्यादा फोकस करना हलां कि यह सारे जड़े चाटर सब्सक्राइब 25 बने पची चप्टर टोटल है यह पची टॉपिक्स मनलों नहीं ठीक है इना चोहना केड़े की एरियाज है तो की एरियाज आपा गल करिये ता इदेच दो तीन सब्सक्राइब 25 ज्यादा फोकस करना है पहली है सब्सक्राइब रिडिंग कॉम्प्रिहेंशन मतलब चाली दिन अपाँ पढ़ूंगे चाली दिन दा एक क्रैस कोर्स लेके ग्यानम आ रहे है ता इदेच मतलब तुसी यह मन के चलो कि एक ऑल्टरनेट एक दिन छड़के त इदेच बदिया स्कोर लें दी गरेंटी मेरी है तो बदिया स्कोर आएगा यह तो फुली अपा गरेंटी दे सकते हैं ठीक है जी बाकी देखो जी मेनत ताली दोनों हत्थानाड बजदी है टेक्स टू तू मेका क्वारल ठीक है टीचर तो ज्यादा रोल तो अड़ा है कि तूसे किनी प्रैक्टेस कर देओ बड़ तो अनों कंटेंट्स प्रवाइड करना वह साड़ा साड़ी ड्यूटी है ठीक है कि डेली मतलब रूटीन चो तूसी एक दिन छटके तो अनों मतलब वीकली तो अनों तीन तो चार पैसेज रीडिंग कॉम्प्रेहेंस दे सॉल करन तूसी टेक्स्ट नों किंदा समझ देओ तो अनों वो बदिया समझ आओगा ताहीं तूसी अंसर उत्थे लब पाऊंगे अब्जेक्टिव टाइप है सब्जेक्टिव लिखना है नी ठीक है ग्रेमर जी देच मेन वकेबलरी है मेन ठीक है होर तो अड़ा पेडागोजी तो पंदरा सवाल पेडागोजी जी आंदे ठीक है तो अड़ेंशन दो पैसे जांदे इंदे चामेली थर्टीकोशन सुन दे उधे चमेली ये दो ही चप्टर जड़े ज्यादा फोकस धुन दें ठीक है तो अड़ेंशन ची तो अड़ा नॉलेज भी पुछ सवाल कोई सिमिलर वर्ड या उपोजेट वर्ड पूछ सकता है कॉम्प्रियंशन तो ठीक है मेन की एरियाज की टॉपिक्स अड़े ये ठीक है जी इतो वाद आपा थोड़ी जी गल करें स्टेडी मेट्रियल दी ठीक है स्टेडी मेट्रियल्स की हुंदा है मतलब अपने लावल तो भी कम कर सकते हैं टेक्स्ट बुक्स ठीक है ओल्लाइन सोर्सिस तुसी देख सकते हो ग्यानम दे यूटूब चैनल थे या ग्यानम पंजाब पंजाब ग्यानम जो चैनल है उत्ते भी तोनों कुछ अड़ क्लासीज मिलूंगी ता ओल्लाइन भी तुसी र चैनल है या ग्यानम पंजाब पंजाब ग्यानम चैनल है ओदे उत्ते भी टीचर्ज जीड़े एंसी क्यूज कराओंगे उनादा भी तुसी फाइदा चुकना है ताकि तो अड़ी ज्यादा ज्यादा प्रैक्टिस होए पहले ता देखो त्योरेटिकली सानु यह पच्ची सब्सक्राइब कराओंगे उनादा भी तुसी लाब लेना है ठीक है फिर आपा करिए टेक्स्ट बुक्स दिगल करिए तर एंसी आर्टी बुक्स तुसी फोकस करो फोकस ओन्दा एंसी आर्टी स्लेबर्स फोक्लासिज 1-2-8 क्योंकि तो उन्हों पता है पेपर बंच 1-5 6- फोकस करो अश्पेशली सब्जेक्ट लाइक इचे तुसी मैथ इंगलेश ठीक है तो वह तुसी इंगलेश लए भी ता दुझे सब्यक्स लेश्ट लेए फालो कर सकते एंसी आर्टी फिर चाइड़ डवलप्मेंट दिया अपा गल करिएं सीडी पी चाइड़ डवलप्मे इन्हों तुसी फॉलो कर सकते हो ठीक है जिए अपा लैंग्वेज प्रोफिशियंस दिगल करिए ता बुक्स फोकसिंग और इंग्लिश और पंजाबी ग्रैमर ठीक है एंड कॉम्प्रिहेंशन सच अज जिए अपा इंग्लिश ग्रैमर दिगल करिए ता यह सी बीसी बोड करने बैगे उद्धा नहीं करना है में में जड़ा साधे टॉपिक तो लेटिड होएगा वो तुसी उद्धेले इस ग्रैमर नों फॉलो कर सकते हो अपा गल करिए ठीक है ओफ्लाइन क्रैस कोर्स है ठीक है इस कोर्स देजी फीचर्स ही है कि इदे ची तो अनूँ इंग्लिश मेडियम होएगा लेंगोज दा बुक्स फॉर आफ्लाइन स्टूडेंट्स भुक्स भी तो अनू मिलोंगी उससे फीच पीडिएफ स्टूडी माटरियल फॉर ऑनलाइन स्टूडेंट्स भी मिलेगा राइट 5000 mcqs for practice मिलोंगे राइट फुल लेंथ मॉक टेस् इस फुल लेंथ जद तो अड़ा मतलब यह समझो कि 50% अपकरा दूंगे तो वात वीकली मॉक टेस्ट भी स्टार्ट हो जाएगा स्टार्टिंग शायद ना हो क्योंकि देखुछी स्लेबस होएगा ताहीं तुसी मॉक्ची भी परफॉर्म कर पाऊंगे ना अब्यस है ता म अड़ा मतलब हफ्ते दा इक मॉक टेस्ट वाड़ा स्टार्ट हो जाएगा फिर हो सकता है दो हो जाएं यह मॉक टेस्ट दस होएंगे तो अनुद दस टेस्ट मिलूंगे राइट परस्नल मेंटोर्शिप मिलेगी सारी फिकल्टी बढ़ी कॉपरेटिव हैं तुसी इद्ध सपोर्ट फॉर डाउट से हो सकता है कि वीकली फिर आप एक डाउट सेशन भी रखोंगे ठीक है ता स्टार्टिंग हो रहा है स्टार्ट हो रहा है बैच जी ट्वैंटी फॉस्ट ऑक्टूबर तो दो जार चोबी तो एंड डेट त्यानु पहले विदा सी ठाई नवंबर तो जार चोबीज नुए खतम हो जाएगा ठीक है ता फिर इदे लेजे तो अनुट उसी जॉइन करना चांद देओ तो यह ति नंबर लिख्या पाया है नाइन डाइन डाइन फीस इदि तिन हजार पी ठीक है जी 3000 इदि ऑनलाइन फीस है बाकि कोई भी तुसी कोई रिलेन इस्टिूट सहयर एं धिकारणना में संगरुर्च भी है पंजाब्च ऐसर्ठ बिल्उंग कर दो нез Alberto उसम्हाइड ले सकते हो तुसी इत्ही चंडी गड़ चाहर रहें देओ ता क्षिछ भी ब्रांच ऐ टाइडी तो पंझाब तो रोपड तो बिलॉग करदे टाय तो उनों करने नेडए पहना थे अट्मीशन करा सकता है ठीड़ कर आसकता है जोश्यार पूर्च चया है ज्यात प्रफतेगड साप चाहिए जी कोई भी कोई रियो यह जड़ा बैच है यह साथ इत्थे स्टार्ट हो रहा है सेक्टर चौनतीच ठीक है जिदि अपने इत्थे गल की ती में यह बैच साथ दोजार चौबी ऑफलाइन क्रास क्रैस कोर्स है यह तो अनुदस्ता यह सारी गल्ला इदेच मिलोंगी ठीक है जॉइन करो ग्यानम इंस्टिटूट नो बदीया रिजल्ट वास्ते ऑफलाइन फीस इदी अठ्थाजार पी जिदेच तो अनुए सारी चीजा मिलोंगी ठीक है इदेच तो अनुदस भी मिलोंगे ठीक है स्टडी मिट्रियल ऑल्लाइन स्टूडेंट वास्ते भी है ऑफलाइन सारी बुक्स भी मिलोंगी बुक्स फॉर ऑफलाइन स्ट्वेंट्स मतलब जिन्निया भी कताबा बावनेंगी पी स्ट्राट दी जेड़े भी सब्जेक्ट ह तो अधे मैथ है या जड़ा और तो अधेना नाल कॉंबिनेशन स्स्ट इंग्लिश है तो उद्वाइड होंगी पर्सनल मेंटरशिप है फुल लेंथ मॉक्ट टेस्ट तो अनुदस मिलोंगे ठीक है इदे ची तो ही तोसी अपनी असेस्मेंट कर पाऊंगे कि हांजी किनना कर तोड़ा त्यारी हुई किनी तोड़ी इंप्रोव्मेंट आई ठीक है कितना क्लासिज तो तो अनुद किनना फायदा मिले ठीक है यह सारी गल्ला सीगी नंबर नो जुरूर नोट करें हो स्यो तेरा चौदा पंद्रा सेकेंड फ्रोर सेक्टर थर्टी फोर ए चंडिगड इत्थे जी यह बैच चलूगा ठीक है मंडे तो इदी स्टार्टिंग है टाइमिंग वह रहा जो तुसी अज़्याद एडमिशन कराऊंगे तो अनुपूरा शेडियूल मिल जाओगा वीक